सो सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपनी YouTube channel tools info one two three two पर। दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बेहद ज़रूरी और सभी टू व्हीलर, फोर व्हीलर और हैवी व्हीकल्स के मैकेनिक्स के लिए एक बढ़िया टूल जिसका नाम है इम्पैक्ट टूल रेंच। ये पावर रेंच है और यहाँ पर हम खास कर आपको बता दें ये कॉर्डलेस रेंच आपके लिए लेकर आए हैं जिसको आप अभी वीडियो में देख पा रहे हैं। बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बैटरी लाइफ भी इसकी बढ़िया है। ट्वेंटी वॉट्स मैक्स सीरीज़ की ये आ, आप एक बैटरी देख पा रहे हैं, साथ ही एक एक्स्ट्रा बैटरी भी दी हुई है और एक बैग इसके साथ अवेलेबल है। स्पेसिफिकेशन मैं फटाफट आपको बता दूं दोस्तों, आप डेमो में देख पाएंगे ये कितनी पावरफुल है। यहाँ पर आप एक मारुति वैन, इको और एक स्कूल बस जो है उसका हमने यहाँ पर व्हील जो है वो खोल के बताया है। बाकी सारे इस्तेमाल आप हमसे बेहतर जानते हैं। दोस्तों ट्वेंटी what की इसकी पावर है और अगर हम इसकी आर पी एम की बात करें तो ज़ीरो टू तेरह हज़ार आर पी एम और इक्कीस सौ आर पी एम तक की ये पर मिनट के अंदर आ, इसकी रोटेशन है। हैमर भी है इसके अंदर, यानी अगर कोई नट जो है वो अगर टाइट होता है तो वो हैमरिंग करके भी उसको खोल देगा। और इसका टॉर्क जो है वो तीन सौ न्यूटन मीटर इसका टॉर्क है। और दोस्तों हाफ का इसका हाफ इंच का इसका जो है आगे बॉल्ट बना हुआ है जिसके अंदर आपकी ज़्यादातर किट के सॉकेट जो है वो फिट हो जाएंगे। रिवर्सेबल है, यानी आगे पीछे दोनों साइड घूम सकता है। साथ ही साथ इसके अंदर दोस्तों ये डेढ़ इंच का इम्पैक्ट सॉकेट सेट जो है वो भी इसके साथ मिल जाएगा आपको। तीन टूल्स भी इसमें मिल जाएंगे सॉकेट के और साथ ही दो बैटरी आएगी, बैटरी का चार्जर मिल जाना है, वारंटी कार्ड और इसकी क्लिप भी अंदर दी हुई है और साथ ही साथ एक बढ़िया बॉक्स है। दोस्तों इसका अनबॉक्सिंग करने के साथ डेमो में भी मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई है। बहुत ही हैंडी और पावरफुल टूल है। इसी की रेंज के अंदर मिलवॉकी, बॉश, मकीटा, स्टैनली वगैरह कंपनी के जो टूल्स है वो काफ़ी महंगे आते हैं और उसी स्टैंडर्ड की क्वालिटी का पेटेंटेड ये प्रोडक्ट है और फिर भी बहुत ही रीजनेबल और अफोर्डेबल प्राइस के अंदर ये चीज़ आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना ना भूलें और बेल आइकन को क्लिक कर दे ताकि जब भी ऐसे वीडियोस अपलोड किए जाए आपको उसकी नोटिफिकेशन जो है वो मिल जाए। Thank you.
Video को शुरू करने से पहले जो व्यूअर्स हमारे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो को अंत तक देखें। धन्यवाद। चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं बॉक्स के ऊपर ही ज़्यादातर चीज़ लिख दी हुई है। यहाँ पर इंको का torque wrench है ये, और ये पोर्टेबल torque wrench है। और ये जो प्रोडक्ट है ये हमने चूज़ इसके लिए किया है कि ये प्रोडक्ट के अंदर आपको डबल बैटरी मिलेगी। हर जो torque wrench आता है उसके अंदर आपको सिंगल बैटरी मिलेगी, मगर इंको ब्रांड के अंदर आपको हर प्रोडक्ट की डबल बैटरीज मिलेगी। और इसके अंदर आपको बॉक्स के अंदर एक चार्जर आएगा, एक बैग आएगा और एक torque wrench आएगा और तीन चार इसके बॉक्स पाने मतलब तो सॉकेट आएंगे, बॉक्स पाने भी आएंगे। बीस वोल्ट का इसका एक बैटरी है और इकतीस सौ आर पी एम इसका कैपेसिटी है और जो हैमर है उसकी भी इसकी तैंतीस सौ आर पी एम की इसकी कैपेसिटी है और तीन सौ न्यूटन मीटर का इसका टॉर्क है, ताकत है और रिवर्स फॉरवर्ड की इसके अंदर फैसिलिटी है। इसका मतलब है कि आप इसको रिवर्स में भी चला सकते हैं, अपने नट बोल्ट को खोल भी सकते हैं और फिट भी कर सकते हैं। बहुत बढ़िया प्रोडक्ट है, देख लीजिए आप। बॉक्स के अंदर आपको मिल जाएगा एक आपको torque wrench मिलेगा, एक बैटरी मिलेगी बीस वोल्ट की, दूसरी बैटरी मिलेगी बीस वोल्ट की, चार्जर मिलेगा और इसके कुछ सॉकेट मिलेंगे। पूरा मैं आपको निकाल के बता देता हूँ।
कितने नंबर के वो?
ये तक ये आपको उन्नीस नंबर है, इक्कीस नंबर है और सत्रह नंबर है। जो रनिंग जो हमारी गाड़ियों में लगता है, ये बेसिकली गाड़ी के व्हील खोलने के लिए उपयोग में आ सकता है। और जो मैकेनिक लोग इसके अंदर जो मैकेनिक अच्छा काम और बड़ी गाड़ियों का जिनके यहाँ काम होता है, मर्सिडीज़ है, वॉल्वो है, और जो मैकेनिक अपना torque wrench से जो स्टेयरिंग का जो काम करना हो, स्टेयरिंग खोलना हो, उसके अंदर भी ये बहुत उपयोगी है। क्योंकि ऐसी जगहों पे जहाँ पर हमारा हाथ नहीं जाता, जहाँ पर हमारी ताकत नहीं लगती, वहाँ पे ये बहुत ही बढ़िया तरीके से आपको काम देगा। और इसको रखने के लिए इसका एक बैग भी है,
बहुत अच्छा यूटिलिटी बैग है।
बहुत ही बढ़िया बैग है। इसके अंदर क्या है कि आप अपने सामान को संभाल के रख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको खोने का प्रॉब्लम नहीं रहेगा और बहुत ही हैवी है ये। चेन की क्वालिटी भी अच्छी है, ऐसे खुल जाएगा ये सारा सामान। आप एक्स्ट्रा का भी इसके अंदर सामान रख सकते हैं। इंको की ब्रांडिंग दी हुई है बढ़िया सी। बैग भी बहुत ही मजबूत है, इंको की ब्रांडिंग है। कलर इसका बहुत ही बढ़िया है।
वजन क्या है?
वजन इसका दो किलो प्लस वजन है इसका, जिस क्योंकि इसके अंदर टॉर्क है, रेंच है, दो बैटरी है और इसका चार्जर है, उसके लिए थोड़ा वजन बैग का ज़्यादा है। मगर आप सिर्फ torque wrench को देखेंगे तो ये बहुत ही एक किलो एक सवा किलो के आसपास का ये torque wrench है बगैर बैटरी के। और इसकी बैटरी का भी वजन बहुत ही light weight lithium ion battery है जो फास्ट चार्ज करती है ये। और ये बहुत ही, ये अगर आपके पास पूरी एक इंको की रेंज होगी तो उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि आपकी अभी जैसा इस प्रोडक्ट के साथ आपको दो बैटरी मिल रही है, और अगर आप इंको के और दूसरा कोई प्रोडक्ट लेंगे तो उसके साथ भी आपको दो बैटरी मिलेगी। तो आपके पास बैटरी की कैपेसिटी बढ़ती जाएगी, आपकी बैटरी की रेंज बढ़ती जाएगी। तो मैं हमारे व्यूअर्स को प्रीफर करता हूँ, अगर आप torque wrench लेते हैं या तो आप कॉर्डलेस जो प्रोडक्ट है वो लेते हैं तो किसी भी एक ब्रांड का लीजिए, तो उससे क्या होगा कि आपकी बैटरी की और चार्जर की कैपेसिटी, क्योंकि हर प्रोडक्ट के साथ अपना एक अलहदा चार्जर आएगा और उसकी एक बैटरी आएगी, तो आपका एक पूरा रेंज बढ़ता जाएगा।
और दूसरी बात कि अगर कोई ये व्यूअर सोचता है कि भाई बैटरी लाइफ ख़त्म होने के बाद बैटरी कितने की आएगी, बाईस सौ रुपये तक इसकी बैटरी
जी जी इसकी बैटरी भी बहुत ज़्यादा महंगी नहीं आती, इसकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा होती है बैटरी की। ये हमारे मोबाइल की बैटरी टाइप ही इसकी टेक्नोलॉजी होती है, लिथियम आयन ये बैटरी है। और ये डेढ़ दो साल के बाद भी आपको इतना ही पावर देगी, मगर क्या है कि थोड़ी इसकी चलने की कैपेसिटी कम हो जाएगी। तो आप इस बैटरी को चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए आपको दो हज़ार से बाईस सौ रुपये तक की आपको ये बैटरी ऑनलाइन में मिल जाएगी। और ये जो हमारा प्रोडक्ट है इसको आपको परचेस करना हो तो आप KINGTOOLS SURAT से इसको परचेस कर सकते हैं, जो सिनेमा रोड के ऊपर है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और आपको इसको अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट से परचेस करना हो तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो वहाँ पे चेक कर लीजिएगा। अब प्रोडक्ट का हम देख लेते हैं। फॉरवर्ड का स्विच है, ये रिवर्स, फॉरवर्ड, यहाँ पे एल ई डी दी हुई है। अगर आप इसको बीच में कर देंगे तो लॉक हो जाएगा, इसको आप बीच में कर देंगे तो लॉक हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक स्विच दी हुई है, यहाँ पे हाई कैपेसिटी और लो कैपेसिटी का यहाँ पर दो मोड पे ये वाला जो torque wrench है चलता है। अगर आपको लो रेंज में या लो ताकत में, कम ताकत में इसको चलाना है तो ये देख देखेंगे यहाँ पे जैसे मैं इसको पुश कर रहा हूँ, ये अभी हाई पे है। इसको अगर मुझे लो पे करना है तो मुझे चालू, देखिए लो हो गया, ये हाई हो गया, लो हो गया, हाई हो गया। तो ये अगर ड्रिल, ये आपका रेंच है, ये ऑपरेट अगर चालू होगा तभी आपका लो मोड पे से हाई मोड पे आएगा। और बैटरी के पीछे आप देख लेंगे, बैटरी के पीछे भी इसका बैटरी का इंडिकेटर है, देख लीजिए आप। अभी इसके अंदर एक पॉइंट बैटरी है और दूसरी वाली बैटरी में दूसरी वाली बैटरी में देख ले कितनी बैटरी है, इसमें भी एक पॉइंट तकरीबन बैटरी है। तो
चार्जिंग का सिस्टम बता दो।
इसके अंदर हम आपको एक बार चार्जिंग करके भी बता देते हैं इसको।
और ये देख लीजिए, ग्रीन वाली लाइट अभी चालू है, ब्लिंक कर रही है, इसका मतलब ये चार्जिंग कर रही है, जैसा यहाँ पे बताया हुआ है।
ब्लिंक कर रही है। हाँ,
ये अभी चार्जिंग कर रही है, यहाँ पर बैटरी चार्जिंग हो रही है। ये पूरी चार्ज हो जाएगी तब ये पूरी ग्रीन सिर्फ सिलगेगी, ब्लिंक नहीं करेगी। और ऐसी इसके अंदर रेड लाइट भी हो जाती है, मगर वो तब होगा जब बैटरी के अंदर कोई प्रॉब्लम होगा। इसके जो सॉकेट है, सॉकेट लगाना भी बहुत ही आसान है, देख लीजिए आप। अभी नया है उसके लिए थोड़ा बैटरी भी लगा दूं। बैटरी लगाना भी बहुत आसान है। और जब बैटरी लगने के बाद इसका बैलेंस बहुत ही बढ़िया बैलेंस हो जाता है। आपको कोई भी काम करना हो, ऊपर की तरफ खोलना हो या नीचे के गाड़ी के लोगाराम खोलना हो या बोल्ट खोलना हो, गाड़ी के नीचे का कोई भी नट बोल्ट खोलना हो, उसके अंदर आपको बहुत ही उपयोगी रहेगा ये प्रोडक्ट। अंधेरे में काम करने के लिए आपको एल ई डी भी है, जो आप पुश करेंगे तभी ये एल ई डी आपके लाइट करेगी और शो करेगी, और आपका जो भी नट बोल्ट है उस पर कंप्लीट फोकस रहेगा।
बॉडी और बॉडी
पूरी ये जो बॉडी है ये एल्यूमिनियम की बॉडी है और जो ऊपर का जो हिस्सा है ये रबर का है, जिसकी वजह से आपको ग्रिप बढ़िया मिलेगी। और ये जो मोटर है ये कोई नॉर्मल मोटर नहीं है। ये हमारे नॉर्मल मोटर में क्या होता है कि वो उसके अंदर वाइंडिंग किया हुआ होता है तो उसके अंदर टॉर्क नहीं इतना बन पाता। ये ब्रेसलेस मोटर है, इसके अंदर आपको बहुत ही ज़्यादा टॉर्क मिलेगा। मैं मेरी गाड़ी के आपको व्हील्स भी खोल के बताऊंगा कितनी देर में ये उसको खोल देता है। बहुत ही बढ़िया तरीके से ये काम करता है।
चौथा वीडियो।
ये जो प्रोडक्ट है इसके अंदर आपको मार्केट के अंदर इसके लगते हुए दूसरे जर्मन ब्रांड है, इससे भी अच्छी क्वालिटी के जो प्रोडक्ट होते हैं, मिलवॉकी है, बॉश है, वो आपको तकरीबन बीस से पच्चीस या तीस तीस हज़ार रुपये में भी ये torque wrench आपको मिल जाएंगे। तो उसके लेवल में ये बहुत ही बढ़िया torque wrench है। अभी इंडियन मार्केट के अंदर इंको कंपनी का बहुत ही बढ़िया और अफोर्डेबल torque wrench है। यह आपको नौ से दस हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिल जाएगा। और इसको ख़रीदने के लिए आप नीचे लिंक देख सकते हैं और इसके साथ के दूसरे प्रोडक्ट भी आप उसको देख सकते हैं। और सबसे बड़ी बात इसके अंदर क्या होता है कि ये जो हमारा torque wrench है इंको का, इसके अंदर आपको बीस वॉट की बैटरी मिल रही है। इसके अंदर दूसरे भी वेरिएंट आते हैं, उसके अंदर आपको बारह वोट की बैटरी मिलती है। अगर मैं ये दोनों बैटरी को बारह वोट की कर दूं तो इसके अंदर हज़ार से दो हज़ार रुपये का फ़र्क पड़ जाएगा। मगर इसके जो बॉक्स के अंदर है, जो दूसरे ब्रांड है जो पाँच हज़ार रुपये का या छः हज़ार रुपये का torque wrench देते हैं, उसके अंदर वो लोग क्या करते हैं, एक चतुराई करते हैं और ये जो बीस वॉट की जो बैटरी है इसकी जगह पे पंद्रह वॉट की बैटरी दे देते हैं, बारह वॉट की बैटरी दे देते हैं या अठारह वॉट की बैटरी दे देते हैं। तो आपका जो रनिंग टाइम होता है वो कम हो जाता है। तो उसके लिए क्या होता है कि पब्लिक को ऐसा लगता है कि भाई जो हम लोगों को बहुत महंगा खरीद रहे हैं, मगर महंगा नहीं होता, वो आपका बैटरी की कैपेसिटी के अंदर उसमें फ़र्क होता है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। मैं आपको एक बार इसको चालू करके इसका आवाज़ भी बता देता हूं।
मेरी गाड़ी के पूरे व्हील खोल के मैं भी आपको इसके अंदर बताऊंगा। तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, वीडियो को अंत तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें।
स्टार्ट।
ठीक है दोस्तों, अब हम ये हमारी जो गाड़ी खड़ी हुई है इसके नट खोल के बताते हैं आपको, बोल्ट खोल के बताते हैं। खोल दिया इसने, बहुत ही ज़्यादा इसका टॉर्क है, बहुत ही आसानी से इसने खोल दिया, देख सकते हैं आप। तो फिटिंग करना भी बहुत ही आसान है। देखिए अब मैं इसको फिटिंग कर देता हूँ, बहुत ही आसानी के साथ फिटिंग हो जाएगा ये। सिर्फ यहाँ से मोड मोड चेंज करना है इसको फिटिंग करने का। इसके आगे का एक व्हील है उसको भी हम खोल लेते हैं, बहुत ही आसानी के साथ ये खोल दे रहा है।
टाइमिंग भी बताएंगे अपने, मिनट भी नहीं लगा।
पूरा व्हील खोलने में आपको बहुत ही कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। अब हम हमारी जो बड़ी गाड़ी है बहुत ही महीनों से वो बंद पड़ी है, उसको भी जाके एक बार चेक कर लेते हैं। वाह बेहतरीन,
दो दो साल से पड़ी हुई है गाड़ी।
दो साल से पड़ी हुई गाड़ी है ये हमारी, और आप बहुत ही आसानी से इसने इसको खोल दिया है। पीछे का भी एक खोल लेते हैं।